Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूं। आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एग्रीकल्चर ग्रेजुएट ट्रेनिंग Iffco की जो वैकेंसी आती है प्रत्येक वर्ष, तो इसमें फॉर्म भरने से संबंधित कुछ आपके मतलब डिस्कशन करना है, जो आपके कमेंट्स की रिव्यू भी दिखाएंगे, आपको जो भी समस्याएं हैं पूर्णतः सॉल्व हो जाएंगी इस वीडियो को देखने के माध्यम से। यदि आपको अन्य और भी डाउट्स रह जाते हैं, हमें तो नहीं लगता कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी डाउट रह जाएगा, बट यदि बाय the way रह जाता है तो आपको इस नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप की सहायता से आपको सलूशन मिल जाएगा। अब आपने थंबनेल देखकर तो समझ गया होगा कि किस टॉपिक पर वीडियो बनने वाला है। तो ये केवल इसी टॉपिक पर नहीं वीडियो बनेगा, इस पे अंतर्गत आपको ढेर सारी काफ़ी जानकारियाँ मिलेंगी। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पुराने हैं तो शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि जिसका भी रिजेक्ट हुआ हो या गलत हुआ हो तो वो क्या करेगा, क्या वो दोबारा फॉर्म भरेगा या फिर इसमें तो पहली बात आपको फ़ीस भरनी नहीं है, फ़ीस आपकी ज़ीरो है। तो इसके वजह से यदि आपका रिजेक्ट हो जाता है तो क्या करेंगे या जीपीए में क्या भरना है, पूरी डिटेल के साथ हम इसमें चर्चा करेंगे। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं कुछ कमेंट्स के प्रीव्यू दिखाना चाहता हूँ। पहला कमेंट्स है एग्रीकल्चर बाय एसपी शुक्ला, इनके द्वारा कमेंट्स क्या है, ये कमेंट सभी लोग ध्यान से पढ़ेंगे और देखेंगे। सभी लोगों को समस्याएं हो रही होंगी लगभग लगभग। Sir I have asked to use C G P A, combined जो जी पी ए होता है, fill in IFFCO A G T form. चलिए आपको सी जी पी ए भरना है, कैसे भरना है इसको तो पहले परसेंटेज में यानी प्रतिशत में आपको कन्वर्ट करना है। पर semester two G P A, first one cumulative grade point और second average one grade point, average who choose, मतलब दो आपके जो आपका जी पी ए होता है, एक आपका क्यूमुलेटिव होगा और एक अपलिस्ट सेमेस्टर होगा या अपलास्ट सेमेस्टर होगा। इसको आप दो कमेंट्स दिए होंगे, मतलब दो सॉरी दो आपका पॉइंट दिए होगा जीपीए, तो ऊपर वाला जीपीए आपको फिल करना है, करंट का आपको फिल करना है, अप लिस्ट वाला आपको नहीं भरना है। क्लियर? आई होप सबका मतलब हो गया होगा इसी प्रकार से फिल। अगला देखिए क्या है, एमडी सुमन, ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन क्यों नहीं है, कोई ख़ास वजह तो इसके लिए तो मैं मतलब कुछ नहीं कह सकता। ये जिनकी संस्था है जिन्होंने रिक्रूटमेंट जारी किया है, Iffco बोर्ड ये समझेगा कि ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन क्यों नहीं है। पर ऑप्शन की एक वजह मैं बता सकता हूँ। एक वजह ये है कि आपकी जनरल, ओबीसी या एससी हो गया, एसटी हो गया, एक्सवाईजेड किसी भी कैटेगरी का स्टूडेंट इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकता है। इसमें कोई लिमिट नहीं होती है कि जनरल का इतनी सीट है, ओबीसी की इतनी सीट है, एससी की इतनी सीट है या एसटी की, मतलब किसी भी कैटेगरी की कोई स्पेशलाइजेशन सीट नहीं होती इसमें। जिनका कट ऑफ के अंतर्गत आ गया Iffco के, मतलब जिनकी हाई उच्च मेरिट रहेगी उनको सिलेक्ट कर लेता है। इसके वजह से ईडब्ल्यूएस का ऑप्शन शायद ना होता हो मेरे अकॉर्डिंग। चलिए अगला क्वेश्चन पिकअप किया हूँ। देखिए सर, सब्जेक्ट में पूरा सब्जेक्ट फिल करना है क्या? तो मैं इस पर दो बार वीडियो बना चुका हूँ और इसमें बता भी चुका हूँ कि सब्जेक्ट में आप ट्वेल्थ वाले में अगर पीसीबी से हैं, एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूँ, PCB, PCM, PCB, PCM, physics, chemistry, biology से हैं तो आप बायोलॉजी चूज़ करिए। उसमें तो साइंस आपको चूज़ करना है, सीधी सी बात है, सिंपल सा। तो उसमें सिंपल सा आपको यही चूज़ करना है साइंस। और जब आप ग्रेजुएशन वाले फॉर्म में भरेंगे तो आपको एग्रीकल्चर चूज़ करना पड़ेगा, एग्रीकल्चर फिल करना पड़ेगा पूरा। आप, आप मतलब टोटल सेमेस्टर का रिजल्ट इसमें सब्जेक्ट नहीं भरना है। अगला देखिए, हम बीएससी एट सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं, बट मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो गया है। रिजेक्ट आपका नहीं, काफ़ी लोगों का कमेंट्स आया है कि फॉर्म मेरा रिजेक्ट हो गया, आखिर क्यों? तो आप लोगों को मैंने एक वीडियो में डिक्लेयर बता दिया था, प्रीवियस वीडियो, आप इसकी प्लेलिस्ट जाकर चेक कीजिए एक बार ज़रूर। आपको आई बटन में प्लेलिस्ट और एंड स्क्रीन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, एंड स्क्रीन मतलब वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। तो रिजेक्ट हुआ तो आपको करना क्या पड़ेगा? तो चलिए, आपकी किसी भी वजह से रिजेक्ट हुआ हमें तो नहीं पता, I don't know, हमें उससे कुछ नहीं करना है। आप सिंपल सा क्या कीजिए, अब उसमें करेक्शन का ऑप्शन नहीं आएगा। जब रिजेक्ट हो गया तो उसमें करेक्शन आप नहीं कर सकते किसी भी हालत में। आपको सिंपल सा करना क्या होगा, दूसरा मोबाइल नंबर उठाइए, जैसे ये हमारा मोबाइल नंबर है व्हाट्सअप वाला, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एक दूसरी आप ईमेल आईडी, आप दूसरी ईमेल आईडी अदर दूसरा मोबाइल नंबर, वो मोबाइल नंबर नहीं, डाटा आपका भले ही सेम हो बट मोबाइल नंबर आपका डिफरेंट होना चाहिए। मोबाइल नंबर और दूसरी ईमेल आईडी से आप पूरा डाटा फिल से फिल कर सकते हैं। आप एक दो चार पाँच जितना भरना चाहें तो उतना भर सकते हैं। यदि रिजेक्ट होता है तो अन्यथा आपका सही जाता है तो फिर आपको भरने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा दोबारा। इसका ऑप्शन बस एक ही है कि आपको नया रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म फिल कर देना है। इसमें फ़ीस तो एक भी बढ़ नहीं रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आई होप अमन राजपूत समझ में आ गया होगा। और भी आप आपके मतलब सगे संबंधी जो भी होंगे उनको भी बता दीजिएगा। अगला देखिए, सर मेरा तो फॉर्म रिजेक्ट हो रहा है, क्या करूं अब? अब आपके किस वजह से रिजेक्ट हो रहा है, तो जैसे कि मान लीजिए आपका 2017 में एडमिशन हो गया, सपोज कीजिए जुलाई में, तो जुलाई से आपने दिसंबर तक एक सेमेस्टर भरिए, फिर दिसंबर से आपका मई तक सेकेंड सेमेस्टर का भरिए, 2018 में चला जाएगा, ये आपका 2018 में चला जाएगा, इसको आप 18 भरिए। फिर थर्ड सेमेस्टर आपका जो है मई से आपका जून तक, सॉरी मई से जून से आपका दिसंबर तक आपका फिर चला जाएगा, मतलब फिर ये 18 हो जाएगा। अगला सेमेस्टर होगा आपका। इसी प्रकार से आप छः छः महीने जोड़ जोड़ करके आप अपना पूरा कोर्स इस प्रकार से फिल कीजिए। गारंटी है कि रिजेक्ट नहीं होगा, क्योंकि मैंने काफ़ी लोगों का देखा था कि इस प्रकार से भरे नहीं थे, इसके वजह से आप मार्कशीट पे देख देख के भर रहे हैं तो वहीं से रिजेक्ट हो रहा है, सिंपल सा। चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, सर पेपर हिंदी में या दोनों इंग्लिश में आएगा? तो आपको बता दिया जाए जो बोथ का ऑप्शन होता है इंग्लिश प्लस हिंदी दोनों में माध्यम में आपका पेपर होगा। अगला देखिए, सर ईयर वालों का नहीं होगा क्या? ऐसा नहीं है, उसमें क्लियर दिया है सेमेस्टर, और पहले एनुअल दिया है, फिर आपका सेमेस्टर वाइज दिया है, तो आप एनुअल वाले भी चूज कीजिए, डन कीजिए, आपका सिंपल सा फॉर्म फिल हो जाएगा। अगला देखिए, सर मेरा नाम गलत हो गया है, फॉर्म सबमिट हो गया, अब क्या करें? तो चलिए देवव्रत सिंह, आपका नाम गलत हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल परेशान होने वाली बात नहीं है। सिंपल सा आपको करना है नया रजिस्ट्रेशन। अभी मैंने बताया पिछले भी मतलब कमेंट्स में कि आपको दूसरा मोबाइल नंबर भरना है और दूसरा जीमेल आपको फिल करके नेक्स्ट रजिस्ट्रेशन कर लेना है। श्योर। अगला देखिए, Anamika Kumari, this video is very helpful for me, thanks sir. Most welcome आपका और सभी लोगों का, आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, मैं भी बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। इस प्रकार से आप सभी लोग, मैं चाहूँगा कि फीडबैक ज़रूर दीजिए, आपको वीडियो कैसा लगता है, इससे हमें भी मोटिव मिलता है। तो जब हम मोटिवेट होते हैं तो आपके लिए कुछ स्पेशल करेंगे। और अगली वीडियो जो आने वाली है वो आपका AFO से रिलेटेड आने वाली है और बहुत ही बेहतरीन वीडियो आने वाली है। एक कमेंट्स मैंने और पिक किया है, एग्रीकल्चर बाय डॉक्टर धर्मेंद्र।
हर सेमेस्टर में सिक्सटी प्रतिशत होना आवश्यक है या नहीं? अब सिक्सटी प्रतिशत यदि नोटिफिकेशन में दिया है तो ठीक, इसके वजह से एक ये भी वजह है कि जिनका सिक्सटी प्रतिशत से कम है तो उनको रिजेक्ट कर दे रहा है, एक वजह ये हो गई। और दूसरी आपका क्या होगा कि जो आप 2017 से लेकर 18, मतलब जो भी आपका सेशन है 2017-18, ये जो भरना है इसमें गलत कर रहे हैं तो रिजेक्ट हो रहा है, मिसमैच कर जा रहा है, तो आप उनके डाटा से। फिर एक और वजह है, जिनका सेमेस्टर में बैक लगी हुई है, सेमेस्टर में किसी भी सब्जेक्ट में बैक लगी है, उनका बैक की वजह से भी फॉर्म रिजेक्ट हो रहे हैं। और यदि आपका फॉर्म बैक की वजह से मतलब नहीं रिजेक्ट हो रहा है, फेल हो जा रहा है, फिर भी जब आपका सिलेक्शन होगा तब आपको फाइनली जब प्रत्येक सेमेस्टर के रिपोर्ट मांगा जाएगा उस सेमेस्टर में आपको बैक के दौरान सिलेक्शन से बाहर कर दिया जाएगा। Iffco का ये रूल है। अब हो सकता है चेंज ये करें, लेकिन इसको चेंज ज़रूर करना चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट देखिए, किस आधार पर आपने कहा कि बैक वालों को नहीं लेंगे वो भी, तो मैं किसी आधार पे, किस आधार पे कह रहा हूँ कि जो प्रीवियस मतलब पिछले चार पाँच सालों में हमने जो चीज़ देखा है उसको हम अपने एक्सपीरियंस के आधार पर बोल रहे हैं। आप किसी भी सीनियर से पूछ लीजिएगा जिनका वहाँ Iffco में हो चुका है, उनसे खुद पूछ लीजिएगा कि क्या Iffco वालों को मतलब जिनका बैक लगा है उनको बाहर कर दिया जाता है या नहीं। आप सिंपल सा पूछ लीजिएगा, आपको खुद जवाब मिल जाएगा। मेरे अनुसार आपके सारे भी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो गए हैं, तो वीडियो को एक फीडबैक ज़रूर दीजिए कैसा लगा। आज का सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं। Thank you. जय जवान जय किसान। No culture without agriculture.